नमस्कार, जोहार सभी साथियों का स्वागत है आप सबका आज की वीडियो में। ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट आंकड़ा हिंदुस्तान अखबार में छपा है, आप सबको ज़रूर देखना चाहिए। किस पार्टी को कितना परसेंटेज वोट मिला है, किस समुदाय का, ये पूरा डिटेल्स यहाँ दिया गया है। वीडियो के अंत में मैं आपको समझाऊंगा, क्योंकि बहुत सारे लोगों को ये समझ में नहीं आता है कि जब वोट परसेंटेज ज़्यादा है किसी भी पार्टी का तो नंबर ऑफ़ सीट्स फिर कम क्यों हो जाता है। ठीक है, क्योंकि देखा गया है, कल एक आंकड़ा मैंने शेयर किया था, उसमें दिखाया गया है कि भाजपा को 59 लाख वोट मिला, जेएमएम को 41 मिला है। ठीक है, उसके बावजूद भी सीटें इतनी कम कैसे हो गई? वोटिंग परसेंटेज भी दिखा रहा है कि भाजपा का बढ़ा है, लेकिन सीटें कम क्यों हो गई? तो इसको मैं वीडियो के अंत में समझाऊंगा, जिनको समझ में नहीं आता उनके लिए, बहुत सारे लोग समझते होंगे। यह बात करने लायक बात क्या है कि JLKM के कुछ नेता समर्थक अभी बोल रहे हैं कि 2029 में हम लोग सरकार बनाएंगे। ठीक है, उत्साह होना चाहिए किसी भी पॉलिटिकल पार्टी के कार्यकर्ता में, उत्साह अच्छी चीज़ होती है, ठीक है ना, लेकिन वास्तविकता को भी ध्यान में रखना चाहिए। और ये जो आंकड़ा है वास्तविकता आपको दिखा रहा है। ठीक है, अति उत्साह में लोग बोल रहे हैं छात्रों को कि आप देखिए ना हम लोग क्या करेंगे, मतलब छात्र देखिए, वेट करिए। लेकिन ऐसे लोगों को मैं बोलना चाहूँगा जिनका उम्र 25-26 साल हो गया है, क्या वो 5 साल देखेंगे? जिनका उम्र 30 साल हो गया है, क्या वो इस पोजीशन में है कि वो 5 साल अब वेट करें, देखें कि क्या होगा क्या नहीं होगा? अभी जयराम महतो जितना गाली सुन रहे हैं छात्रों से, ये तो अभी कम है। जैसे जैसे समय बीतेगा, अगर जेएमएम छात्र हित में काम नहीं करेगी, अगर काम नहीं करेगी तो गाली हेमंत सोरेन जी नहीं सुनेंगे, गाली जयराम महतो ही सुनेंगे। ये मैं आपको आज एक डिस्क्लेमर दे दे रहा हूँ, आगे इस चीज़ को ध्यान में रखिएगा। जैसे जैसे समय बीतेगा, 2025 आएगा, 26 आएगा, और बिल्कुल सुखाड़ अगर रहेगा वैकेंसीज को लेकर के, तो गाली कौन सुनेगा? सिर्फ और सिर्फ जयराम महतो। रह रह के छात्रों की जो पीड़ा होगी और जो भी क्रिटिसिज्म होगा वो इन्हीं को झेलना पड़ेगा। कारण क्या है आप सबको पता है। ठीक है, आगे देखिए हम लोग चर्चा करते हैं। 2% सवर्ण का वोट मिला है JLKM को, एनडीए को 66 और इंडिया अलायंस, इंडी अलायंस को 19, ओबीसी का 26% और JLKM 15%। एक बात याद रखिएगा, 15 से 16% वोटर्स हैं हमारे राज्य में जो कि कुर्मी समुदाय से हैं, और इस ये जो 15% मिला है इसमें से लगभग 90% वोट कुर्मी समुदाय का ही है जो jlkm party को मिला है। ठीक है, दलित समुदाय का 2% वोट मिला है, संथाल का 5% मिल गया है, मुंडा का 3 और मुस्लिम का 1%। सारे आंकड़े सिंगल डिजिट में हैं, एक डबल डिजिट में है, बाकी सारा सिंगल डिजिट में है, और सिंगल डिजिट में भी 5 से नीचे है। अब बहुत लोग बोलेंगे पहली बार चुनाव लड़ रहे थे उसके बाद ऐसा परफॉर्मेंस है तो बहुत अच्छा है, अच्छी बात है, मैं भी इस बात को मानता हूँ कि पहली बार चुनाव लड़ रहे थे उसके बावजूद इतना वोट अगर आ रहा है तो ये कहीं से भी ख़राब नहीं है, बहुत बेहतर है। लेकिन ये बेहतर कब होता?
जब सारे समाज का वोट मिक्स होता है। आपका टोटल जो दस लाख वोट है, दस लाख वोट में अगर सारे कम्युनिटी का वोट होता है, कोई समाज कोई समाज दो लाख दिया, कोई तीन लाख दिया, ऐसा करके अगर आपको दस लाख पे पहुंचाते तो बहुत बेहतर होता है। लेकिन बात क्या है, इस दस लाख में आठ साढ़े आठ लाख वोट जो आपका है वो सिर्फ एक समाज का है। इसीलिए इस बात को लेकर के कम से कम मैं तो बिल्कुल निश्चिंत हूँ कि भविष्य में जो भी होगा JLKM वोट काटने के अलावा इनका कोई अस्तित्व नहीं रहेगा। ये बिल्कुल फैक्ट बात है, आप माने चाहे नहीं माने। और ये डैमेज पहुंचाएंगे आजसू को और आजसू वाले डैमेज पहुंचाएंगे इनको। बस दोनों पॉलिटिकल पार्टी का अब इतना ही हैसियत रह जाएगा झारखंड में। दोनों एक दूसरे का वोट काटेंगे और फ़ायदा यहाँ मिलने वाला है। 2019 में जब भाजपा, बीजेपी और आजसू अलग अलग लड़ी थी, आप सबने देखा था क्या परिणाम आया था। इस बार भाजपा आजसू तो साथ आ गए, लेकिन आजसू ने जो डैमेज किया था अलग लड़ करके, वो डैमेज इस बार JLKM ने किया है, अलग लड़ करके या फिर एक पार्टी खड़ी करके। बहुत सारे लोग मुझे फ़ोन करते हैं, बोलते हैं कि जिस तरीके से चुनाव का कैंपेन किया गया, गरीब घर का लड़का और बिल्कुल ज़मीन से उठी हुई पार्टी, और पहले ही चुनाव में इतना खर्च, इतनी सारी गाड़ियों का काफिला, सारे महंगे महंगे गाड़ी, ये कहाँ से आई, इतना फंडिंग कहाँ से जमा हुआ? तो लोग ये ब्लेम लगा रहे हैं कहीं ना कहीं पैसा इंडी अलायंस की तरफ से दिया गया। ये सब आरोप है, अब इसमें कितनी सच्चाई है ये तो भविष्य में पता चलेगा ही, ठीक है। चौंकाने वाला डेटा इस अखबार में क्या था कि संथाल कम्युनिटी का वोट परसेंटेज जो है वो बयालीस परसेंट मिला है इंडी अलायंस को और अड़तालीस परसेंट मिला है एनडीए को। ये चौंकाने वाला चीज़ है, यानी संथालों ने बीजेपी को वोट किया है और बढ़ चढ़ करके किया है। और अगर वोट किया है तो कहीं ना कहीं लोग ये बोल रहे हैं कि कहीं ना कहीं ये जो बांग्लादेशी वाला मुद्दा है ये संथाल लोग फील कर रहे हैं, कहीं ना कहीं इससे परेशान लोग हो रहे हैं। और ये चीज़ तो हकीकत है, पाकुड़ साहिबगंज में तो ये चरम सीमा पर है, लोग माने या ना माने, लेकिन उसका इम्पैक्ट ग्राउंड पर दिखा है। लेकिन ये जो वोट यहाँ संथालों का बढ़ा है ये बैलेंस कर दिया गया उरांव और मुंडा के द्वारा। उरांव को माना जाता है कि भाजपा को वोट करते हैं, लेकिन इस बार 72% इंडी अलायंस के साथ गए और 60% मुंडा भी इंडी अलायंस के साथ गए हैं। मुस्लिम्स को मैं कैलकुलेट करके नहीं चलता हूँ, इनको क्रॉस करिए क्योंकि इनका सबको पता है, ठीक है। 90% इंडी अलायंस के साथ है और ये 6% मुस्लिम पता नहीं कौन है, ये शायद पार्टी से जुड़े हुए कुछ लोग होंगे, कार्यकर्ता लोग होंगे भाजपा का, जिन्होंने वोट किया है। सलाम ऐसे लोगों को क्योंकि मुस्लिम होने के बावजूद भी इतना प्रोग्रेसिव है, इतना सोच पा रहे हैं कि एनडीए को वोट कर रहे हैं।
JLKM को एक परसेंट वोट मिला है और एक चेहरा रिजवान अंसारी जो कि अच्छे वक्ता है, ठीक है, उनको पार्टी अगर रखती तो मुझे लगता है कि मुस्लिम का वोट और ज़्यादा इनको मिल सकता था, लेकिन चूँकि उनको पार्टी से हटाया गया तो देख ही रहे एक परसेंट फिर भी मुस्लिम का वोट मिला है। तो हकीकत यही है, JLKM को एक प्रॉपर पॉलिटिकल पार्टी बनने के लिए बहुत कुछ करना पड़ेगा और वो कुछ कर पाएंगे ऐसी उम्मीद मुझे बहुत कम है, क्योंकि पाँच साल बाद उनको डुमरी का हिसाब पहले देना पड़ेगा कि डुमरी में आपने क्या-क्या किया है, जनता इसका लेखा जोखा मांगेगी। और पाँच साल के बाद सिचुएशन बहुत अलग रहेगा, ठीक है, बहुत सारी चुनौतियां उनके सामने रहेगी। बाकी पार्टियां भी मैदान में हैं, बाकी पार्टी भी अपने अपने स्तर पर सब काम करने का इस बार प्रयास करेगी, मुझे लग रहा है, क्योंकि कहीं ना कहीं जेएमएम को भी इस बात का एहसास है कि 2019 से 25 में जो माहौल था वो छोड़िए, इस बार हमें काम करना होगा। शायद जेएमएम को ऐसा लग रहा है और लग रहा होगा तो बहुत अच्छी बात है, हम लोग का भी समर्थन मिलेगा। हम लोग, मैं खास करके इस वीडियो के माध्यम से, और पहले भी मैंने बहुत सारे वीडियोस में बोला है कि जेएमएम से कोई दिक्कत है ही नहीं, जेएमएम से कोई दिक्कत नहीं है, बस कांग्रेस और आरजेडी से इस पार्टी को बच के रहना है। अब बात कर लेते हैं थोड़ा बहुत कि वोट परसेंटेज और नंबर ऑफ सीट्स का क्या गणित है, कैसे ये होता है, ठीक है। थोड़ा बहुत समझाने के लिए बता देता हूँ, कुछ लोगों को समझ में नहीं आता, आप लोग देख लीजिएगा। आप इमेजिन करिए कि चुनाव हो रहा है और दो पार्टी मैदान में है, एक JLKM, ठीक है, एक पार्टी JLKM जो कि चुनाव लड़ रही है, मैं फिर से लिख दे रहा हूँ JLKM, और दूसरी तरफ बीजेपी है। हम एग्जाम्पल लेके चल रहे हैं, ठीक है। चार जगह पे चुनाव हो रहा है, ए, बी, सी और डी, इन चार जगहों पे चुनाव है, ठीक है। ए वाले जगह पे बीजेपी को एक लाख पचास हज़ार वोट आया, जो ए कॉन्स्टिट्यूएंसी है, ए जो विधानसभा है, वहाँ बीजेपी पचास हज़ार वोट लेकर के आई। बी में बीस हज़ार वोट लेकर के आई, ठीक है। सी में दस हज़ार वोट लेकर के आई और डी में फिर से बीस हज़ार वोट लेकर के आई, ठीक है, बीजेपी। अब JLKM क्या हुआ, JLKM ए में पच्चीस हज़ार वोट लेकर के आए, ठीक है। बी में JLKM को इक्कीस हज़ार वोट मिला, सी में JLKM को ग्यारह हज़ार वोट मिला और डी में JLKM को इक्कीस हज़ार वोट मिला, ठीक है। अब टोटल देखिए कौन जीता, आप भी बिल्कुल आसानी से बोल सकते हैं कि बीजेपी को कितना सीट आया, तो बीजेपी को सिर्फ एक सीट आया। कौन सा सीट? ए, ए विधानसभा बीजेपी जीत गई। JLKM को कितना सीट आया, तो एक दो तीन, JLKM तीन सीट जीती। कौन कौन सा, तो बी, सी और डी।
ठीक है, बीजेपी को टोटल वोट कितना मिला? तो पचास, साठ, सत्तर, अस्सी, नब्बे, सौ, एक लाख वोट मिला टोटल बीजेपी को। JLKM को टोटल कितना वोट मिला? तो पच्चीस और बीस कितना हो गया, पाँच और एक छः, सात, आठ इधर हो गया, पाँच छः सात आठ नौ, लगभग ninety five, ninety eight percent, ninety eight हज़ार, मतलब एक लाख से कम। ठीक है, आप इसको जोड़ लीजिए, पाँच छः सात आठ, आठ मैं यहाँ लिख दे रहा हूँ, और इधर दो दो चार पाँच छः सात, अठहत्तर, अठहत्तर हज़ार वोट मिला JLKM को। ठीक है, कहाँ बीजेपी एक लाख वोट लेकर के आई, JLKM सिर्फ अठहत्तर हज़ार वोट लेकर के आई, लेकिन JLKM को तीन सीट मिल गया, बीजेपी को एक ही सीट मिला। वोटिंग परसेंटेज बीजेपी का ज़्यादा है, ज़्यादा लोगों ने बीजेपी को वोट किया ओवरऑल, लेकिन आप समझ गए होंगे मैं क्या समझाना चाह रहा हूँ। ठीक है, तो यही चीज़ होता है वोट परसेंटेज और नंबर ऑफ सीट्स का खेला। क्योंकि कुछ लोग बोल रहे थे कि बीजेपी का वोट परसेंटेज तो बढ़ा है, तीन परसेंट चार परसेंट पिछले बार से इन्होंने ज़्यादा वोट लाया है, लेकिन सीटें कम कैसे हो गई? तो यही यही आंकड़ा है। ठीक है, इसी तरीके से होता है, नंबर ऑफ वोट्स ज़्यादा मिले, हो सकता है किसी सीट पर बीजेपी को बहुत ज़्यादा वोट मिल गया है, लेकिन ओवरऑल पूरे झारखंड में बाकी पार्टियों से सीट वाइज कम वोट मिला। तो ऐसे चलता है ये दोनों गेम। आप लोग I hope कि समझ पाए होंगे जिनको नहीं समझ में आता था। बाकी आप क्या सोचते हैं JLKM का भविष्य क्या है झारखंड में? और जो मैंने बात बोली कि अगर जेएमएम परफॉर्मेंस नहीं करेगा, छात्रों को इग्नोर करके चलेगा, तो इसका गुस्सा कहीं ना कहीं, इसका जो क्रिटिसिज्म है कहीं ना कहीं JLKM को ही सुनना पड़ेगा। और एक और सबमिशन मैं चाहता हूँ कि इस वीडियो के माध्यम से I have one more submission to make. वो वो बात यह, मुझे लगता है कि देवेंद्र महतो अगर जीतते तो छात्रों की आवाज़, छात्रों का जो वॉइस है वो जयराम महतो से कहीं ज़्यादा मुखर होकर के उठाते, कहीं ज़्यादा एग्रेसिव और कहीं ज़्यादा अच्छे तरीके से देवेंद्र महतो विधानसभा में गरजते और छात्रों से जुड़े हुए मुद्दे को ज़्यादा बेहतर तरीके से रख पाते। मुझे ऐसा फील होता है पर्सनली। बाकी आप लोग भी कमेंट करके बताइएगा कि आपको क्या लगता है। मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए जोहार।